नोखा एक्सप्रेक्स न्यूज बिकानेर इस वक्त बिकानेर से बेहत दुखत गवतना आजो की सामने आई है दिवंगत शियाई विश्णू दत विश्णू के पंदरा वर्षे बेटे ने आत्म हत्या की है पिता के आत्म हत्या पर उस वक्त सवाल उटे थे सीबियाई और उस मामले की जास कर रही है व्यासकालोनी थाना अधिकारी ने खबर की पुष्टी की है मिली जानकारी के अनुसार व्यासकालोनी चात दो चाना चेतर है मैं पुलिस ने लिक्षक सव विष्णूदत विष्णोई के पंदरा वर्षे बेटे लग्की ने घर में कमरे में फासी लगा दी सुजना पर जी आने वी सील पुलिस मोके पर पहुंच रही है सव को पीबेम अस्पताल में मोचरी में रखवाया है पताल की बेहद ही दुकत ये घटना है इस घटना को लेकर अब तमाम तरह से स्वाल भी उठाई जा रहे है पताल की दोस्तों सियाई विष्णूदत के पंदरा वर्षे बेटे ने खुद खुसी की है जी हाँ बेहद ही दुकत घटना है ये राजस्तान से जो की तहीं नहीं जखजोर देने वाल घटना है इससे पहले बता दें धन्यमेत रहे की बिकानेर जो जिले से ये बड़ी ख़बर आ रही है पता दें कि बिकानेर विष्णूदत के बेटे ने खुद कुसी किया है इससे पहले इनके पिता विष्णूदत ने भी जो खुद कुसी किया थी जिसकी जान से ब्याइप कर रहे थी और दोस्तों इस विकाबर को लेकर आपका क्या कहना है कॉमेंट में जुरू बताएं अगर चैनल फ्यूचर तक पर पहली बार आया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि हम इससे जुड़ा अगला बड़ा अपड़ेट आपको सबसे पहले दे सके हैं धन्यवाद